हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में क्षेत्रमिति से संबंधित जितने भी फार्मूला आपके बन सकते हैं उन सभी फार्मूला को यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। फ्रेंड्स, इसमें बता दें आपको आयत से संबंधित वर्ग, वृत्त, त्रिभुज, घनाभ, घन, बेलन, शंकु, ये जितने भी फार्मूला क्षेत्रमिति में होता है फ्रेंड्स, उन सभी फार्मूला को यहाँ पे हम कंप्लीट करेंगे। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स आपके सामने ये पहला है आयत। फ्रेंड्स आयत देखिए, ये ए बी सी डी है आयत। इसके आमने सामने की जो भुजाएं होती बराबर होती है, यानी ए बी किसके बराबर होगा, सी डी के, और जो ये ए डी होगा किसके बराबर होगा, बी सी के। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये क्या होता है, आपका लंबाई होता है, और ये वाला भाग क्या होता है, आपका चौड़ाई होता है। ठीक है, ये हो गया चौड़ाई। देखिए फ्रेंड्स परिमाप का फार्मूला बनता है टू कोष्ट में लंबाई प्लस चौड़ाई, ये आपके क्या हो गया फ्रेंड्स, परिमाप हो जाएगा। क्षेत्रफल निकालना है तो क्षेत्रफल का फार्मूला होता है आयत का कि लंबाई गुणे चौड़ाई, ये आपका क्षेत्रफल का फार्मूला हो जाता है फ्रेंड्स। अब आयत का विकर्ण निकालना है फ्रेंड्स, तो आयत का विकर्ण का फार्मूला आप याद रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स विकर्ण का मतलब होता है ये, इन दोनों भुजाओं को जो मिलाएंगे, एसी को मिला देंगे या बीडी को मिलाएंगे, ये जो भुजा होती है यही विकर्ण होता है। विकर्ण निकालना है तो इसका फार्मूला हो जाता है कि लंबाई, लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर। तो फ्रेंड्स ये आपका क्या हो जाता है कि विकर्ण निकालने का फार्मूला हो जाता है। तो देखिए परिमाप का फार्मूला ये है, क्षेत्रफल ये है और आयत का विकर्ण ये है। तो फ्रेंड्स चलिए अब वर्ग को देखते हैं। आपके सामने ये वर्ग है। देखिए फ्रेंड्स वर्ग में क्या होता है कि वर्ग की चारों भुजाएं बराबर होती है। देखिए फ्रेंड्स ए बी जो होगा बी सी के बराबर होगा और ये सी डी, मतलब चार भुजा ए बी बी सी के बराबर होगा और सी डी डी ए के, मतलब चारों भुजा आपस में बराबर होती है। और ये इसको क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, भुजा। ठीक है, तो फ्रेंड्स वर्ग का जो परिमाप होता है याद रखिएगा चार गुणे भुजा होता है। क्षेत्रफल जो होता है फ्रेंड्स भुजा का, यानी भुजा गुणे भुजा, भुजा गुणे भुजा भी कर सकते हैं या भुजा पे स्क्वायर कर सकते हैं। ठीक है, ये फार्मूला होता है। और वर्ग का विकर्ण निकालना है तो वर्ग का विकर्ण का फार्मूला होता है कि भुजा करड़ी में दो। तो फ्रेंड्स विकर्ण का मतलब देखिए फ्रेंड्स अभी बताए थे आपको, ये विकर्ण होता है, आमने सामने के जो दोनों शीर्ष को मिलाएंगे यही विकर्ण होता है। तो परिमाप का फार्मूला चार गुणे भुजा, क्षेत्रफल का होता है भुजा का स्क्वायर, वर्ग का विकर्ण निकालना होगा तो भुजा करड़ी में दो।
चलिए फ्रेंड्स अगला चित्र देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स त्रिभुज से संबंधित जितने फार्मूला बन सकते हैं, जैसे समबाहु त्रिभुज हुआ, समद्विबाहु हुआ, विषमबाहु हुआ, समकोण त्रिभुज, ये जो चार त्रिभुज है इनका परिमाप और क्षेत्रफल देखेंगे। देखिए फ्रेंड्स पहला है समबाहु त्रिभुज। समबाहु त्रिभुज मतलब होता है कि इसकी तीनों भुजाएं क्या होती है, आपस में बराबर होती है। यहाँ पे इसका परिमाप निकालना है। परिमाप का मतलब होता है कि तीनों भुजाओं का योग। यदि ए बी को हम ए मान लेते हैं और बी सी को क्या मानते हैं बी, और सी ए को मान लेते हैं सी, तो इसका परिमाप क्या हो जाएगा, तीनों भुजाओं का योग, यानी कि A plus B plus C. यानी किसी भी त्रिभुज का आपको परिभाव परिमाप निकालना है तो तीनों भुजाओं का योग कर देंगे तो उसका परिमाप निकल जाएगा। इसका परिमाप A plus B plus C हो जाएगा। फ्रेंड्स इसका क्षेत्रफल निकालना है तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल का होता है फार्मूला करणी में तीन बटा के चार गुणे भुजा का स्क्वायर, ये होता है क्षेत्रफल, करणी में तीन बटा के चार गुणे भुजा का स्क्वायर। फिर इसके बाद समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई निकालना है तो इसकी ऊंचाई क्या हो जाएगा, करणी में तीन बटा के चार, यहाँ दो हो जाएगा और गुणे का हो जाएगा भुजा, ये उसकी क्या हो जाएगी, ऊंचाई हो जाएगी, समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई हो जाएगी। चलिए फ्रेंड्स अब निकालते हैं हम समद्विबाहु त्रिभुज का परिमाप। यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स समद्विबाहु त्रिभुज का परिमाप का मतलब होता है फ्रेंड्स कोई भी त्रिभुज हो, आप याद रखिए कि उसकी तीनों भुजाओं का योग क्या होता है, उसका परिमाप होता है। तो देखिए यहाँ पे ए, ये बी, यहाँ सी। समद्विबाहु मतलब होता है कि इसकी दो भुजाएं बराबर होगी, जैसे ये भुजा इस भुजा क्या होगी बराबर, तो इसका परिमाप निकालना है तो A plus B plus C, इसका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, परिमाप होगा। और इसका क्षेत्रफल निकालना है फ्रेंड्स, देखिए क्षेत्रफल किस प्रकार से निकलेगा आपका, तो देखिए ये होगा <clears throat> सॉरी दोस्तों बी बटा के चार और करड़ी में चार A square minus B square. तो फ्रेंड्स इसका क्या हो जाएगा आपका समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा। तो परिमाप का फार्मूला ये हुआ और क्षेत्रफल का फार्मूला ये हुआ। चलिए अगले त्रिभुज को देखते हैं। आपके सामने अगला त्रिभुज है समकोण त्रिभुज। समकोण त्रिभुज का मतलब होता है कि इसका एक कोण क्या होगा, नब्बे अंश का होता है, ठीक है। इसका क्षेत्रफल का फार्मूला होता है, देखिए ये होता है आधार, इसको बोलते हैं, और इसको क्या बोलेंगे कर्ण। नब्बे अंश के सामने की भुजा कर्ण होता है और जो अगला भुजा होता है ये आपका क्या हो जाएगा, लंब हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स इसका क्षेत्रफल का फार्मूला होता है एक बटा के दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई। तो फ्रेंड्स इसको याद रखिएगा, समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, एक बटा के दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई। चलिए अगले फार्मूला को देखते हैं फ्रेंड्स, विषमबाहु त्रिभुज। विषमबाहु त्रिभुज का मतलब होता है कि जिसकी तीनों भुजाएं अलग अलग हो, यानी ये भुजा, इस भुजा, ये तीनों भुजा क्या होगा, बराबर नहीं होगा, इसमें अलग अलग होता है। देखिए फ्रेंड्स इसको ए मानिए, ये बी है, और ये सी है। तो इसका परिमाप निकालेंगे तो परिमाप का मतलब होता है तीनों भुजाओं का योग। तो यहाँ तीनों भुजा ए धन बी धन सी, ये क्या हो जाएगा आपका परिमाप होगा। फिर विषमबाहु त्रिभुज में याद रखिएगा फ्रेंड्स, आपको अर्ध परिमाप भी निकालना पड़ता है। अर्ध परिमाप का मतलब होता है परिमाप का आधा। तो देखिए परिमाप क्या है, ए धन बी धन सी, इसका आधा कर दीजिए, तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका अर्ध परिमाप हो जाएगा। इसका क्षेत्रफल का फार्मूला देखिए फ्रेंड्स, विषमबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का फार्मूला जो निकालते हैं क्या होता है कि करड़ी बनाएंगे इस प्रकार और यहाँ पर लिखेंगे S, S minus A, S minus B, S minus C. और इसी फार्मूला को हम क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, हीरोन सूत्र बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, हीरोन का सूत्र, हीरोन का सूत्र, ये हीरोन का सूत्र भी कहलाता है। तो फ्रेंड्स आपको विषमबाहु त्रिभुज का परिमाप निकालिए पहले, उसका अर्ध परिमाप और क्षेत्रफल। फ्रेंड्स जो हीरोन का सूत्र होता है, चाहे विषमबाहु, समबाहु या कोई भी त्रिभुज दिया हो, वहाँ पे इस सूत्र का प्रयोग आप कर सकते हैं। लेकिन बस आ, बात आपको ध्यान ये देना है कि उसमें तीनों भुजा ज्ञात हो। यदि तीनों भुजा ज्ञात होगा तो आप इस फार्मूला का प्रयोग करके किसी भी त्रिभुज का क्षेत्रफल आप ज्ञात कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब चतुर्भुज से संबंधित फार्मूला को देखते हैं। आपका अगला फार्मूला है चतुर्भुज से संबंधित। इसमें समचतुर्भुज हुआ, समांतर हुआ, समलंब, इन तीनों से संबंधित जो फार्मूला बन सकते हैं उन फार्मूला को यहाँ पे देखेंगे। तो यहाँ पे आपका है समा समचतुर्भुज। समचतुर्भुज देखिए फ्रेंड्स, ये आपके समचतुर्भुज में क्या होती है, चारों भुजाएं बराबर होती हैं, लेकिन प्रत्येक कोण नब्बे अंश का नहीं होता। इस बात का आपको ध्यान देना है। देखिए फ्रेंड्स, चतुर्भुज का आप किसी भी चतुर्भुज का परिमाप निकालना है तो परिमाप का मतलब होता है चारों भुजाओं का योग। कोई भी चतुर्भुज हो फ्रेंड्स, आपको उसका आपको क्या निकालना, परिमाप, तो इसका मतलब है चारों भुजाओं का योग। तो समचतुर्भुज का परिमाप क्या होगा, चारों भुजा। देखिए यहाँ पे ए बी है, A B plus B C plus C D plus D A या ए डी या डी ए, ठीक है। देखिए A B plus B C C D A D, ये समांतर चारों भुजाओं का योग कर सकते हैं। इसका समचतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालना है तो इसका फार्मूला होता है एक बटा के दो गुणे विकर्णों का गुणनफल। देखिए फ्रेंड्स ए सी और ये क्या है, बी डी आपका विकर्ण है, यहाँ पर हो जाएगा विकर्णों का गुणनफल, विकर्णों का गुणनफल, गुणनफल। तो ये आपका क्या हो जाएगा, समचतुर्भुज का परिमाप और क्षेत्रफल। क्षेत्रफल का फार्मूला एक बटा के दो गुणे विकर्णों का गुणनफल यानी डी वन गुणे डी टू। चलिए अब देखते हैं समांतर चतुर्भुज। समांतर चतुर्भुज के देखिए फ्रेंड्स, आपको परिमाप निकालना हो तो चारों भुजाओं का क्या करेंगे आप, योग कर लीजिएगा, ठीक है। या चारों भुजाएं जो होती है उसको जोड़ देंगे तो आपको क्या पता चल जाएगा, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल पता चल जाएगा। सॉरी दोस्तों, परिमाप पता चल जाएगा। यहाँ पे आपको क्षेत्रफल निकालना है समांतर चतुर्भुज का, तो यहाँ पे आपको क्या होगा, आधार गुणे ऊंचाई, ठीक है। ये समांतर चतुर्भुज का क्या हो जाएगा आपका क्षेत्रफल। देखिए फ्रेंड्स, इसको मान लीजिए आपका आधार होगा और यहाँ से इस पे आप लंब डाल सकते हैं, तो ये आपका क्या हो जाएगा, यहाँ से लंब डालेंगे तो आपका ये ऊंचाई हो जाएगा, यानी आधार गुणे ऊंचाई, ये समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल हो जाएगा। और यदि परिमाप निकालना होगा तो सीधे चारों भुजाओं को जोड़ दीजिएगा, जैसे यहाँ पे आपको बताए हैं। चलिए इसके बाद देखते हैं समलंब चतुर्भुज। तो फ्रेंड्स ये आपके सामने समलंब चतुर्भुज का मतलब होता है कि इसमें ये आमने सामने की जो भुजा होती है समांतर होती है, ठीक है। और यहाँ से इस पर लंब डाल देंगे तो ये आपकी क्या हो जाएगी, ऊंचाई हो जाएगी। इस समलंब चतुर्भुज का जो आपका क्षेत्रफल निकालना है, क्षेत्रफल यदि परिमाप निकालना होगा फ्रेंड्स तो चारों भुजा को जोड़ दीजिएगा, वो आपका परिमाप निकल जाएगा। लेकिन क्षेत्रफल निकालना है तो क्षेत्रफल का फार्मूला आपका हो जाता है फ्रेंड्स एक बटा के दो, ठीक है, गुणे कोष्ठ में समांतर भुजा, यानी इस भुजा का इस भुजा का योग, यहाँ पे लिख सकते हैं समांतर, समांतर भुजा का योग कोष्ठ बंद और गुणे ये ऊंचाई, यानी यहाँ पे क्या लिखेंगे आप, ऊंचाई, ठीक है। देखिए इसको अंक देखिए एक बटा के दो लिख सकते हैं गुणे समांतर भुजा क्या है आपका, समांतर भुजा में ए बी है प्लस और ये इसके समांतर सी डी, इन दोनों का योग कर लीजिए गुणे ऊंचाई जो यहाँ पे लंब डाले हैं एच, ये आपका क्या बन जाएगा फ्रेंड्स, फार्मूला बनेगा। तो इस प्रकार से आप समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल का फार्मूला लिख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब हम वृत्त से संबंधित देखते हैं कितने फार्मूला आपके बन सकते हैं। ये था, ये था आपका समांतर चतुर्भुज से संबंधित। अब देखेंगे वृत्त से संबंधित। देखिए फ्रेंड्स वृत्त से संबंधित आपको सभी फार्मूला यहाँ पे बता रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स ये आपका क्या है, वृत्त। वृत्त का ये केंद्र होता है, केंद्र से किसी तरफ आप परिधि, इसको बोलते हैं, देखिए फ्रेंड्स इसको तो बोलते हैं परिधि, ये होता है केंद्र। केंद्र से इधर कहीं भी परिधि पे मिला देंगे तो आपका त्रिज्या होता है। यहाँ पे त्रिज्या क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आर. यदि व्यास निकालना है तो त्रिज्या का दुगुना होता है, तो दो गुणे आर कर देंगे तो व्यास निकल जाएगा, ठीक है। और व्यास क्या होता है कि इस दोनों से इस तरह मिला देंगे तो यही इसी को क्या बोलते हैं व्यास, और केंद्र से लेकर परिधि पर कहीं मिलाते हैं तो उसको बोलते हैं त्रिज्या। देखिए फ्रेंड्स इस वृत्त का परिमाप या परिधि का फार्मूला क्या होता है आपका, टू पाई आर. इसका याद रखेंगे परिधि का फार्मूला टू पाई आर होता है। क्षेत्रफल लिखिए पाई आर स्क्वायर, यानी कि वृत्त का क्षेत्रफल का फार्मूला पाई आर स्क्वायर होता है। और देखिए फ्रेंड्स जैसे ये आपको क्या दिया है, परिधि दी है, इसमें चाप की लंबाई यदि पूछता है तो चाप की लंबाई का फार्मूला होता है कोण बटा के तीन सौ साठ गुणे इसका परिधि, यानी परिधि क्या होता है टू पाई आर. तो फ्रेंड्स वृत्त से संबंधित इतने दो तीन चार फार्मूले बनते हैं, इसको वृत्त से संबंधित इस फार्मूले को याद रखिएगा। चलिए अगला फार्मूला देखते हैं घनाभ। यहाँ घनाभ से संबंधित फार्मूला देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए घनाभ ये आपके सामने है। देखिए इस भुजा को क्या बोलते हैं, लंबाई, यानी कि ये क्या हो जाएगा आपका लंबाई, लंबाई को यल से देखेंगे दिखाएंगे, और ये वाला भाग क्या हो जाएगा आपका चौड़ाई, चौड़ाई किससे दिखाएंगे बी से, और ये वाला भाग क्या हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऊंचाई, ऊंचाई को यस से दिखाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स आयतन का फार्मूला हो जाएगा लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, यानी यल गुणे बी गुणे एच हो जाएगा, यल गुणे बी गुणे एच, यानी आयतन क्या हो जाएगा घनाभ का लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। अब इसका दिखाते हैं वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है। देखिए फ्रेंड्स घनाभ का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल जो आपका होता है, याद रखिएगा दो कोष्ठ में लंबाई प्लस चौड़ाई, चौड़ाई मतलब बी और गुणे ऊंचाई। जब घनाभ का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना होगा आपका तो दो कोष्ठ में यल प्लस बी गुणे एच लिखिएगा। और संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला होता है कि दो कोष्ठ में L B B H plus H L, अर्थात कहने का मतलब है कि दो कोष्ठ में लंबाई गुणे चौड़ाई प्लस चौड़ाई गुणे ऊंचाई प्लस ऊंचाई गुणे लंबाई, ये आपका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला होता है। देखिए फ्रेंड्स विकर्ण का मतलब होता है कि यहाँ से इस शीर्ष को इस शीर्ष को आप मिला दीजिएगा, यदि इस शीर्ष को मिलाएंगे तो ये आपका विकर्ण होता है। इस विकर्ण की लंबाई ज्ञात करना होगा कि ये विकर्ण कितना लंबा है, तो इसका फार्मूला होता है कोष्ठ में करड़ी में यल का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस एच का स्क्वायर, अर्थात कहने का मतलब है कि कड़ी में लंबाई के स्क्वायर प्लस चौड़ाई के स्क्वायर प्लस ऊंचाई का स्क्वायर। तो इस प्रकार से घनाभ का ये आपके चार फार्मूला बनते हैं जिसपे एग्जाम में कई क्वेश्चन पूछता है। चलिए फ्रेंड्स ये तो था आपका घनाभ। अब देखते हैं घन का फार्मूला। देखिए फ्रेंड्स यहाँ घन, घन से संबंधित आयतन, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल और विकर्ण निकालना सीखेंगे। देखिए फ्रेंड्स घन में क्या होता है कि इसमें इसकी जो चारों भुजा है, सॉरी दोस्तों, इसमें जो इसकी ये सभी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई क्या होता है बराबर होता है। यहाँ पे एक भुजा देखिए, यहाँ पे ये क्या होता है भुजा होता है, यह भी भुजा होगा। मतलब कहने का मतलब ये ऊंचाई चौड़ाई इसमें लंबाई सब क्या होते हैं, इसमें तीनों जो विमाएँ होती हैं आपस में बराबर होती है। तो इसका आयतन का फार्मूला क्या हो जाएगा कि भुजा गुणे भुजा गुणे भुजा तीन बार, यानी गुणा कर लीजिए। देखिए भुजा गुणे भुजा गुणे भुजा, या इसी को लिख सकते हैं भुजा पे तीन बार है तो यहाँ पे क्यू लिख सकते हैं। तो आयतन का फार्मूला क्या हो जाएगा भुजा पे तीन घात। वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है फ्रेंड्स, आपका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला आप याद रख सकते हैं कि चार गुणे भुजा पे स्क्वायर, ठीक है। वक्र पृष्ठीय फार्मूला हो जाएगा चार गुणे भुजा पे स्क्वायर। संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का क्या हो जाएगा छह गुणे भुजा पे स्क्वायर, ठीक है। देखिए वक्र पृष्ठीय और संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल हो गया। इसका विकर्ण निकालना होगा तो विकर्ण का फार्मूला होता है करणी में तीन गुणे भुजा। तो इस प्रकार से घन का आपका आयतन वाला फार्मूला, वक्र पृष्ठीय, संपूर्ण पृष्ठीय, विकर्ण, ये घन के आयतन के सभी फार्मूला थे। चलिए फ्रेंड्स अब देखते हैं बेलन से संबंधित सभी। देखिए फ्रेंड्स यहाँ बेलन से संबंधित सभी फार्मूला देखेंगे। ये आपके सामने बेलन है, बेलन की क्या है, ये ऊंचाई है और ये वाला भाग जो है आपकी क्या है, त्रिज्या है। तो बेलन का आयतन का फार्मूला निकालना होगा तो इसका फार्मूला डायरेक्ट आप याद रखिएगा pi r square h. Friends pi का मान हमेशा याद रखिएगा बाईस बटा के सात होगा या तीन दशमलव एक चार इतना होता है। पाई का मान कितना होता है, बाईस बटा के सात या तीन दशमलव एक चार होता है। इसका आयतन हो जाएगा पाई आर स्क्वायर एच. वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला होता है friends two pi R H, ठीक है। संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला याद रखिएगा टू पाई आर कोष्ट में आर प्लस एच, ये संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला होता है। फ्रेंड्स देखिए खोखला बेलन का आयतन, जो खोखला बेलन का आयतन का फार्मूला मतलब होता है कि इस पे एक और बेलन चढ़ा होता है और इसमें खोखला भाग ज्ञात करना होता है। देखिए इसका आयतन होगा पाई एच कोष्ट में कैपिटल आर का स्क्वायर, मतलब बड़ी त्रिज्या दिया रहेगा सवाल में और छोटी त्रिज्या देगा उसका स्क्वायर कर देंगे, खोखला बेलन का आयतन का फार्मूला निकल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स ये बेलन से संबंधित थे फार्मूले। अब यहाँ पे देखते हैं शंकु से संबंधित। फ्रेंड्स अब देखते हैं शंकु। देखिए फ्रेंड्स ये आपके शंकु है, इसमें ये वाला भाग क्या है आपका ऊंचाई एच है, यहाँ से ये आपका त्रिज्या जिसको स्मॉल are से दिखाते हैं, इस वाले भाग को हम क्या कहते हैं यल यानी तिरछी ऊंचाई बोलते हैं, इसको यल से दिखाते हैं। फ्रेंड्स शंकु का आयतन का फार्मूला हो जाएगा आपका कि एक बटा के तीन पाई आर स्क्वायर एच होगा, ठीक है। फिर इसके बाद वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है फ्रेंड्स, तो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला लिखा गया पाई आर एल, ठीक है, पाई आर एल हो जाएगा। फिर इसके बाद संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला होता है पाई आर कोष्ट में L plus R, pi R कोष्ट में क्या होगा फ्रेंड्स यल प्लस आर. तिरछी ऊंचाई का फार्मूला हो जाएगा कि यल बराबर होता है, सॉरी दोस्तों यल बराबर आपका होगा कि करड़ी में एच का स्क्वायर प्लस आर का स्क्वायर। तो फ्रेंड्स शंकु से संबंधित आपकी ये फार्मूला आयतन का फार्मूला है, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला पाई आर एल है, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला पाई आर कोष्ट में एल प्लस आर, तिरछी ऊंचाई का formula H square plus R square. चलिए फ्रेंड्स अब देखते हैं अगला। फ्रेंड्स गोला का जो देखिए ये गोला है, गोला की क्या है, ये त्रिज्या है, तो इसका आयतन का फार्मूला फ्रेंड्स होता है चार बटा के तीन पाई आर क्यू, याद रखिएगा। आयतन का फार्मूला क्या होगा? चार बटा के तीन पाई आर क्यू होता है। और पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है कि फोर पाई आर स्क्वायर. तो फ्रेंड्स गोला का आप आयतन का फार्मूला याद रखिएगा, इसके साथ पृष्ठीय क्षेत्रफल याद रखिएगा। इसके बाद यहाँ पे फ्रेंड्स देखते हैं अर्धगोला, ठीक है। अर्धगोला के देखिए फ्रेंड्स क्या होगा, गोला का आधा, ये आपका क्या है, अर्धगोला है, यहाँ पे इसकी क्या है, ये त्रिज्या है। फ्रेंड्स आयतन जो होगा इसका आधा कर दीजिए, चार बटा तीन में दो का भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा और बटा के तीन पाई आर क्यू हो जाएगा। तो ये आयतन का फार्मूला याद रखिएगा, दो बटा के तीन पाई आर क्यू. फिर इसके बाद वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, देखिए पृष्ठीय क्षेत्रफल है इसका आधा कर दीजिए, तो चार में दो का भाग देंगे दो, यानी कि दो बचेगा तो दो पाई आर स्क्वायर होगा, ठीक है। फिर इसके बाद गो अर्ध गोला का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालेंगे तो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का होता है थ्री पाई आर स्क्वायर. तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप अर्धगोला का आयतन, वक्र पृष्ठीय और संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला यहाँ देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स क्षेत्रमिति से संबंधित जितने भी फार्मूला बन सकते थे एक ही वीडियो में यहाँ पे आप लोगों को अपलोड कर दिया गया है। आप सभी फार्मूला को देखें और एक जगह कॉपी पे लिख लें। इस पे आपके एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है फ्रेंड्स, और इन्हीं सभी फार्मूला को बार-बार प्रयोग किया जाता है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।